आजकल ओनलाइन शॉपिंग और ओनलाइन सेल के इस दोर में लोग जहां इसका लाब उठा रहे हैं वहीं कुछ ठग बाज लोगों को जहांसा देकर ओनलाइन ठगी भी कर रहे हैं ओलाइन ठगी का ताजा मामला सुयानपूर के गाउन नवा घोगरा का है जहांके रहने वाले स्तीश कुमार पुतर बलराज बेदी ने बताया है कि चार अगस्त को OLX पर उसकी आर्मी परसन विकास पटेल के साथ स्कूटी को लेकर बात चल रही थी विकास पटेल ने अपनी स्कूटी 12,000 रुपे में देने की बात कही वे अपनी पोस्टिंग अटारी अम्रेस सर में बताई और स्कूटी बुक करने के लिए 2150 रुपे जे किशन के खाते में डिलवाने की बात कही तो उसने रुपे जमा करवा दिये उसके बात विकास पटेल ने स्कूटी को आर्मी हेडकौटर पठान कोट से ले जाने के लिए बंती रकम फिर से खाते में डिलवाने की बात कही तो फिर से 8950 रुपे खाते में डिलवा दिये लेकिन अभी तक उसको कोई स्कूटी नहीं मिली है इस ठगी सबंदी शिकायत SS पी दीपक हिलोरी को कर दी गई है अब देखना यह है कि ठगी करने वाले कब तक पुलीस के काबू आते हैं कि अब आता है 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 झाल झाल